नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है because Tata consultancy services की तरफ से काफी बड़ा अपडेट आ रहा है डिविडेंड को लेके एंड कंपनी ने काफी बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है डिविडेंड से रिलेटेड। एंड आज की इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, साथ ही साथ में जो बड़ी अनाउंसमेंट हुई है डिविडेंड से रिगार्डिंग, इसकी भी मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा इसी वीडियो के अंदर। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है एंड कहीं पर भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पर भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इसी इंपॉर्टेंट डिविडेंड को लेके, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इंफॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज की तरफ से कौन सी बड़ी अपडेट आ रही है डिविडेंड को लेकर। दोस्तों टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज इंडिया की सबसे बड़ी IT company है एंड वहीं अगर हम बात करें इसके स्टॉक की तो आप लोग देख सकते हो पास्ट वन ईयर के अंदर में इसका जो स्टॉक है 17.16% से नीचे आ चुका है एंड जो कि आप लोग कह सकते हो एक साल के अंदर में काफी बड़ा क्रैश हो सकता है एक IT company के स्टॉक के लिए। वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के करंट प्राइस की तो करंटली 3213 रुपीज के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। एंड वहीं अगर हम बात करें इस कंपनी की कुछ और डिटेल्स की तो अगर हम फाइनेंशियल्स की तरफ नजर डालें तो लगातार टू से लेकर टू तक कंपनी की जो फाइनेंशियल्स के सेल्स हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं, जहां पे 2020 के अंदर 1,56,000 करोड़ के सेल थे कंपनी के, वहीं अभी करंट ईयर 2022 के अंदर में 1,90,000 करोड़ से भी ज्यादा के सेल्स हो चुके हैं। वहीं अगर हम बात करें कंपनी की ऑपरेटिंग प्रॉफिट की तो जहां मार्च 2020 के अंदर में सिर्फ 42,000 करोड़ का था, वहीं अभी मार्च 2022 के अंदर में 53,000 करोड़ पे आ चुका है। आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के कुछ बैलेंस शीट की डेटा की। तो आप लोग देख सकते हो कंपनी के पास जो रिजर्व्स मौजूद हैं वो 97,000 करोड़ के आसपास मौजूद हैं। अभी ये जो डेटा है सितंबर 2022 वाला है, अगर हम इसे कंपेयर करें मार्च 2021 से तो कंपनी के पास मार्च 2021 के अंदर में सिर्फ 6,000 करोड़ के रिजर्व थे। तो आप देख सकते हो कंपनी के जो रिजर्व हैं वो 12x से भी ज़्यादा के हो चुके हैं। वहीं अगर हम बात करें कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो आप लोग देख सकते हो जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है। एंड वहीं अगर हम बात करें फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की तो आप देख सकते हो धीरे धीरे करके अपना स्टेक यहाँ से एग्जिट करते जा रहे हैं एंड इंडिया से काफ़ी ज़्यादा पैसा फॉरेन इंस्टीट्यूशंस निकाल रहे हैं। तो टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में जहाँ पे काफ़ी बड़ा स्टेक था फॉरेन इंस्टीट्यूशंस का, वो भी धीरे धीरे करके इसे कम करते जा रहे हैं। बट वहीं अगर हम बात करें अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की तो आप लोग देख सकते हो जैसे फॉरेन इंस्टीट्यूशंस अपना स्टेक निकाल रहे हैं उसी हिसाब से यहाँ पे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस अपना स्टेक कंपनी के अंदर बढ़ाते जा रहे हैं। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स तो अच्छे ही दिख रहे हैं कंपनी के फिलहाल एंड पब्लिक के पास में भी सिक्स परसेंट के आसपास की होल्डिंग है, साथ ही साथ में गवर्नमेंट के पास zero point zero five percent की होल्डिंग है कंपनी में। एंड वहीं अब अगर हम बात करें कंपनी के डिविडेंड अनाउंसमेंट की तो आप लोग देख सकते हो कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है नाइन्थ ऑफ जनवरी को, यानी कि कल के दिन। आज है एट्थ ऑफ जनवरी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो कल यहाँ पे कंपनी की बोर्ड मीटिंग होने वाली है डिविडेंड के पर्पज से। एंड आप लोग देख सकते हो डिविडेंड की एक्स डेट कंपनी ने पहले ही डिक्लेयर कर दी है जो कि सिक्सटीन ऑफ जनवरी की होने वाली है।
तो अब अगर आपको इस कंपनी के डिविडेंड का बेनिफिट चाहिए तो आपको इन स्टॉक्स को उसकी एक्स डेट यानी कि सिक्सटीन ऑफ जनवरी से पहले पहले परचेस करने होंगे। अब अगर हम बात करें कि कल यानी कि नाइन्थ ऑफ जनवरी के दिन कंपनी किस वैल्यू से डिविडेंड अनाउंस कर सकती है, तो काफी ज्यादा सिंपल बनता है। मिनिमम हमें 700 टू 800% का डिविडेंड देखने को मिल जाएगा अपनी फेस वैल्यू से। तो कंपनी की जो फेस वैल्यू है वो यहाँ पे वन रुपीज की है, तो हमें लगभग सात से आठ रुपए का डिविडेंड तो मिनिमम देखने को मिलने ही वाला है। तो सात से आठ रुपए का डिविडेंड पर स्टॉक पे हमें देखने को मिल सकता है। बट अगर कंपनी ने यहाँ पे seven hundred to eight hundred percent से ज्यादा का डिविडेंड अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक के अंदर में एक छोटी सी रैली जरूर से देखने को मिल सकती है। बिकॉज जितने भी एक्सपर्ट्स हैं उन सबकी प्रेडिक्शन यही कहती है कि seven hundred to eight hundred percent का डिविडेंड हमें देखने को मिलेगा, जो कि सात से आठ रुपए का बनता है। बट अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया, सपोज कर लेते हैं ट्वेल्व टू फोर्टीन रुपीज के आसपास में, तो डेफिनेटली हमें स्टॉक के अंदर में अच्छी खासी रैली देखने को मिल जाएगी। इसलिए आप स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड रखना। एंड अगर कंपनी ने seven hundred to eight hundred percent से ज्यादा का डिविडेंड अनाउंस कर दिया तो आप इस स्टॉक को जरूर से परचेस कर सकते हो। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.